सो गाइस आज के इस वीडियो के अंदर आपको हम बताने वाले हैं कि दोस्तों आपने भी अगर third party app डाउनलोड कर लिया है या फिर काफ़ी पहले भी किया हुआ होगा अगर डाउनलोड, तो उसका दोस्तों एक्सेस यानी कि उसकी आपने third party app की अगर परमिशन दे दी तो आप third party app की परमिशन को कैसे हटा सकते हो। जहाँ दोस्तों आप हटाओगे क्यों, क्योंकि दोस्तों क्योंकि third party app है ना जो कि हैकर के द्वारा बनाए गए ऐप होते हैं, क्योंकि दो, दोस्तों वो आपको जीमेल मांग कर पासवर्ड मांग कर लॉगिन कर लेते हैं, फिर वो आपके अकाउंट से दोस्तों कुछ भी छेड़खानी कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों आपके फ़ोटो हुए या आपकी कोई पर्सनल डिटेल्स हुई, आपके कोई डॉक्यूमेंट हुए जो वो उनके पास यहाँ से चले जाते हैं। तो आज के इस वीडियो के अंदर आपको हम दोस्तों इन सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह की सारी दोस्तों थर्ड पार्टी के ऐप के जो भी दोस्तों परमिशन है सबको आप ऐप डिलीट करने के बाद भी अलाउ रहता है, तो उसको हम यहाँ से डिलीट करने वाले हैं। तो किस तरीके से डिलीट करोगे, तो यहाँ पे आपको सबसे पहले चले जाना है आपके google पे, सॉरी दोस्तों जीमेल पे चले जाना है। उसके बाद ये थ्री लाइन्स का ऑप्शन है जिस पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको जो सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इस सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना और यहाँ से आपकी जीमेल पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको आ जाना है दोस्तों और यहाँ पर आपको मैनेज your google account पे चले जाना है। जी हाँ दोस्तों, मैनेज your google account पे जाओगे तो उसके बाद यहाँ पर आ जाएगा आपको सिक्योरिटी का आइकन। इस सिक्योरिटी वाले आइकन पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर इस तरीके से स्क्रॉल कर लेना है। स्क्रॉल करोगे तो मैनेज third party एक्सेस यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो मैनेज third party एक्सेस के ऑप्शन पर जाना है और यहाँ से देख सकते हो दोस्तों हमने जिन ऐप को यहाँ से डिलीट कर लिया है और यहाँ पर अभी भी इन्होंने परमिशन लेकर रखी है, तो इनका दोस्तों आपको यहाँ पर परमिशन बंद करने वाले हैं और इसका डाटा भी यहाँ से डिलीट कर देंगे। तो किस तरीके से करना है आपको सिंपली जिसका करना है उस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन शो हो रहा होगा रिमूव एक्सेस, इस पर क्लिक कर देना और ओके पर प्लीज़ प्रेस कर देना है। जैसे आप प्रेस करोगे यहाँ से आपका घूम गया है वो, यानी कि डिलीट हो गया है। इस तरीके से आप दोस्तों एक्सेस को डिलीट कर सकते हो। आई होप कि गाइस ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो वाकई में अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर दोस्तों।